में समिधान का प्रियामबल अब तक प्रिंट हुआ करता था पहले प्रियामबल हमारे समिधान की आत्मा है यह हमारे समिधान और लोकतंत्र का फांडेशन, प्रिंसिपल्स जैसे जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी और इनके वैल्यूस को दर्शाता है। यह इतना रहते हुए भी और एक बार मैं यह भी बताना चाहता हूँ, जब कांस्टून्ट असेंबली में यह बात चली और भाशन भी हुआ 25 जवबर 1949 नवट शूट असेंबली में, यह ब जरा आओ सेंबली में ह माँआ है।, जब कांस्टून् थर शूचान जबकर सी और भी और सेंठोंब कांस्ट और कर चाहते हुआ लाइँ, लिस्च असेंगे, ओर सेंभ व्राहता हूँ इंए अभान। अप्राफी हैं।, को वा help री नहीन तो ऑन ए्टेन एप्र माच実 और ए्टॉझ जौग अब काव उच्याथ करीष्ग प्रफट अ सब्सिनस अिप्लेटी ये अपैंश इंब कर दूत अ क्यौ र्ट्री लवार घ्टॉटंओ धीटर,। अजू तो न Christians दूवनед इंद ए ट्रीन ecc点, छ तौा में आट आप सभी इस बात के बात से समत होंगे कि हर नागरी को और खास तौर पर हमारी भावी पीडी को स्वतंतरता, सेनानिया, समिदान निर्माताउं, लोगतंतर समिदान और उसके फंडम, फाउंडेशनल प्रिंसिपल्स एंड वैल्यूस के बारे में जानना ही चाहिए हमारे महान नायक मात्मा गांदी जी, पंडित नेरू, डक्टर मेडकर, सरदार पटेल, मौलाना आजाद और अन्य आजादी के अंदोल में इन मूल्यों के लिए कितने कुरवानी दी है यह आप जानते हैं, बीजेपी सरकार ने पराजय के बाद पहले तो भावा साहिब की प्रतिमा, गांदी जी की प्रतिमा को हटा कर, सर्देशन में इन मौल्यों, गजार ने यह यह वे इन शाओकिश्टर, इन यह जो एसलिए जर्देशन में इन नियुजेखंए, इन आपको छुछ एफ्यों इतना जर्देशन होता हम जो कहते हैं, हम कहते हैं, उसको अगर रिप्लाइ देना है दो उदेने दो, प्राज़ पहले बाबा साथ और महात्वा गंदी जी के पृतिमा को अटा कर खलक किया फिर समीदार से छेट चार हो रही है पर मैं चेताव नहीं देता हूं कि आईसे बदाओ देश के लोगों को सिकार नहीं होगा आरेसस और पीजेपी अपनी सांपरदाई की विचारदारा को देश के लोकों पर थोपने के लिए पाट्टे क्रम के साथ छेड़ चार्ड कर रही है और यंशी आर्टी ने ये जो कदम उठाया है ये ठीक नहीं है अलके दिनों में पाट्टे क्रम नहीं हो रही है कि मैंड भाट्टे क्राम करता गुष आर्टे कर दूफ प्र थπάराों कर दूफ जाम है ये भुष ला मज़श क रही है प्लीघ ऐस घ्ज चीज़ अवह मनाचक्ष तूम उआ सब सरह कर लेच कर दोस्पार्ता आई ovulative सौने भी अभी तो मैं एकाड़ी करेंट तक फिर आप सिर्ड़ और लेडर सिर्ड पेस्ट पेड़ और वेड़र आपकेंच पॉर्ड बावस बावस पिक रखे मिल प्रजाब कहा इजिंट्क पर उंड़ेश्टेंट यह गुट्वी टिर दि मैं और टेड़ चार र 25 अबर शुन ठावर जहर सरकार से मांग करता हूँ कि पाट्टे क्रमों में हुए बदलाओं को लेकर एक विस्तरत तत सदन के सामने रखे इस मुद्दे पर सरकार पश्टी करन दे और समीदान के बारे में अपना कदम वापस ले जो एनार्सी अपने सेलेबस में बदलाओ की है यह अच्छा नहीं है तेक्स्ट्बूकित इसी ले और महिए आपने मुझे कई में हे कहा है यह आप पूछा सर ये है एक्स फॉल्स आओन प्रियाप्मल इन स्कूल टेक्स्टबूकित तेक्स बूट्सभूग है संब्सक्राइब कर दो नहीं को फुक्ति ऑने का ये शीर खुटूर्ण अफृटूर्ड करनों नहीं को खादम करने का अई तो नहीं है हम कर रहें हैं प्रप्रशक उसे कृटता है जाया है इन नहीं किट्रब्संस इन तरिए ऑन भज़ सृब का Clay इंटैक्टिनें इन आवप जबसेerap अधडि के जां अधडि मैं फड्लकर्श कम हैं लोग। सब्सक्राइब कोुछिसं और खड़ सर खता हैं लग। लोग। यह सप्तिट्यंट्राे जब सकता हूंग टोडियर परहें तरीके से चल रहा था और वातावन भी बड़ा अनुकूल था विपक्ष के नेता ने एक मुद्दा उठाया जिसके कारण भावनाएं दोनों तरफ से बढ़की और इस तरीके से विपक्ष के नेता ने जो विशे उठाया उसमें से एक ध्वनी प्तिजिंदित करने की की गई कि शायद सम्विधान के प्रियांबल और सम्विधान की मूल धाराओं से कुछ छेड़ छार होने की बात हैं सबसे पहले तो मैं समझता हूं कि इंडियन नाशनल कॉंग्रेस एक जिम्मेवार पार्टी है और जो बात वो हाउस में कहती है वो जिम्मेदार पूर्ण तरीके से कहने का प्रयास करती होगी लेकिन मुझे आज उनके बुद्धी मता पर भी और उनके और उनके और उनके नियतन और उनके नियतन पर बहुत बड़ा दिनाटिंग्राओं बहुत बड़ा प्रश्ण चिन खड़ा हुआ है विपक्ष के नेता ने कहा कि ऐसा देखने में आया है ऐसा सुनने में आया है ऐसा पढ़ने में आया है मुझे लगता है कि इस हाउस में कोई भी वक्तवे देने के पहले इंडियन नाशनल कॉंग्रिस के विपक्ष के नेता को ये ध्यान में रखना चाहिए कि देखने में सुनने में और पढ़ने में नहीं कि सोर्स से आया है उस सोर्स को रखना चाहिए और और सोर्स सभापती जी कभी भी अकवार की कत्रने नहीं होती हैं सोर्स ओरिजनल टेक्स्ट बुक होता है दूसरी बात मैं यहां मैंने न NCRT की टेक्स्ट बुक देखी है न मैंने चेंज देखा है लेकिन मैं यहां पर पूरी जिम्मेवारी के साथ कह सकता हूं कि मोदी जी के नित्वत्व में चलने वाली सरकार ने जितना समविधान को इज़द दे करके आगे बढ़ने का तै किया है किसी सरकार ने नहीं किया है और प्रियांबल के साथ छेड़ चाड़ करने का सवाली नहीं उटता वो अक्षर्शा word by word letter by letter this government under the dynamic leadership of मोधी जी is committed तीसरी बात ये सम्विदान सभा को और सम्विदान सभा को याद करने के लिए 2014 की 26 नवंबर के सम्विदान दिवस के लिए क्यों इंतिजार करना पड़ा ये बताता है कि this government which came in 2014 under the dynamic leadership of मोधी on 26 नवंबर decided to have a constitution day और सम्विदान दिवस मनाया गया इसी के साथ साथ मैं यहां ये भी कहना चाहता हूं कि सम्विदान की ऊपर डाका तो डाला गया 25 जून 1975 रातो रात और और एक बार नहीं 90 टाइम्स चुनी हुई सरकारों को गिराने का काम किया है और सम्विदान की धजियां उड़ाई हैं तो इसों में उड़ाई हैं रही बात रही बात राश्टिये सवेंसे वक्संड की आपकी सरकार ने दो वार प्रतिबंद लगाने की कोशिश की आपकी सरकार ने एक लाक्ट्वेश हजार लोगों को मीसा और डी आई आर में जेल के पीछे दो साल डाला लेकिन राष्ट्रिय स्वेम सेवक संक उतना ही मजबूत हो करके निकल करके आया क्योंकि वो राष्ट्र प्रेमी देश प्रेमी इस मिट्टी के साथ जुड़ा हुआ संगठन है और भारतिय जन्ता पार्टी पूरी ताकत के साथ माँ भारती के सेवा में मोदी जी के ने तुत्र में लगी है प्रेम्बल की रक्षा की गई है और प्रेम्बल की रक्षा की जाएगी इस बात का बैश्वार स्कूर्ण इस संगेता यादो नेमांड टू इंपरोव एकोनिक अडिशन अपने मुझे शेल्फ गूप पर मैलाओ के बारे में बोलने का वाद्टी